बुलंदशहर में छात्र की पिटाई का एक वीडियो जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें एक दुकानदार छात्र को बुरी तरह से पिटाई करते हुए नजर आ रहा है, जिसके बाद मौके पर मौजूद लोगों ने मामले को शांत कराया। मैनपुरी में नगरीय विकास अभिकरण के तीन कर्मचारियों के बर्खास्त होने के बाद अधिकारियों में हड़कंप मच गया है। आपको बता दें कि ग्रामीणों ने तहसील दिवस पर डीएम से शिकायत की थी कि प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत रिश्वत मांगी जा रही है, जिसके बाद अधिकारियों ने जांच की, जिसमें तीन लोगों को बर्खास्त किया गया। मऊ जिले में पुलिस की करतूत सामने आई है, जहां दरोगा ने बिना किसी गलती के एक नाबालिग लड़के की जमकर पिटाई कर दी, जिसमें लड़के का पैर टूट गया। बताया जा रहा है कि गांव में दो पक्षों में झगड़ा हुआ था, जिसके बाद दोनों पक्ष फरार हो गए थे, जिसमें गुस्साए दारोगा ने एक मासूम को थाने ले जाकर जमकर पिटाई कर दी। आनन फानन में परिजन थाने पहुंचे, जिसके बाद नाबालिग को अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं इस पूरे मामले में एसएसपी ने दारोगा पर लगे आरोपों को गलत बताया है। प्रयागराज में लगने वाले कुंभ मेले में दिव्यांगों के लिए किसी तरह की कोई परेशानी ना हो, इसके लिए महानिर्वाणी अखाड़ा सामने आया है। महानिर्वाणी अखाड़ा के संत धर्मदास ने कहा कि इस बार के कुंभ में हमारे अखाड़े में दिव्यांगों के लिए कैंप बनाया गया है, साथ ही जिनके हाथ पैर नहीं हैं उन्हें कृत्रिम अंग भी दिए जाएंगे।
अखाड़ा परिषद में निर्वाणी अनी अखाड़े के तरफ से जितने भारतवर्ष के विकलांग कुंभ में आना चाहते हैं, अगर जो जो आना भी नहीं चाहते हैं, उनके केवल विकलांग के कृत्रिम जितने अंग हैं उनको भी दिया जाएगा और उनको सेवा भी किया जाएगा, उनके रहने के, खाने के, दवा के और उनको यहाँ से स्वस्थ करके भेजने के हम लोगों के प्लानिंग है।
शाहजहांपुर में बाइक सवार सिपाही को ट्रक ने टक्कर मार दी। टक्कर में सिपाही गंभीर रूप से घायल हो गया। आनन फानन में सिपाही को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां सिपाही का इलाज चल रहा है। उत्तर प्रदेश के राज्य सूचना आयुक्त हाफिज उस्मान कल अमरोहा के कलेक्ट्रेट सभागार में पहुंचे, जहां पर उन्होंने जन सुनवाई करते हुए इक्यावन लंबित वादों की सुनवाई की, जिसमें से 25 वादों का उन्होंने मौके पर ही निस्तारण किया। आपको बता दें कि सूचना आयुक्त ने नाराजगी जताते हुए पंद्रह अधिकारियों के ऊपर तीन लाख पचहत्तर हजार का अर्थदंड भी लगाया। एटा के थाना मिरहैची इलाके में एक अज्ञात वाहन ने ट्रक से खेत जा रहे दो लोगों को टक्कर मार दी, जिसमें पर मौके पर किसान की मौत हो गई, जबकि एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसको इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां पर उसका उपचार चल रहा है। वहीं पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है।